हेलो गाईज, तुझी आज इद है, तो रेडी होते हैं, पहले लगाते हैं काजल और फे पैंते हैं छुमका तो ये है मेरा इद का सूट, जो बड़ाई खुबसूरत सा था, कलरफुल दुबटा, चूडियां और जनाब खाना मैंने रेडी कर लिया था बच्चों ने कहा था कि मामा स्पेशल बर्यानी बनाएं हमारे लिए, तो ये देखे मेरी बर्यानी, बहुत मज़े की थी, और बड़ी तारीफ, आज भी मैंने बटोरी, हस्बंड से, अम्मी अब्बू से, बच्चों से, तो आदा दिन तो मेरा किचन में गुजरा, उसके ब तो हस्बंड चले गे थे, नारान का गान, और मैं चले गे याज अपनी दोस्त की तरफ, जिसका घर मार्शाला बहुत खुब्सूरत है, आप भी देखें, बड़ी खुब्सूरती से इसने सजाया हुआ था, काफी एरसे बात में इनसे मिलने के लिए गई, इनके साथ भी धेरों बातें के लिए को एक घंडा मैंने इनके घर गुजारा, और पर मैंने सोचा कि आपको भी इनका घर दिखाया जाए, तो मैं जब भी इसके घर जाती हूँ, इसकी बेटी का ये जूला है, मैं इस पे जूरूर जूले लेकर आती हूँ, मुझे भी बड़ा शौक है, मैं इस तरह का लूँ, तो मैं भी लूँगी इन्शाला, तो जी शाम को फिर मैं घर वापस आई, तो अम्मी, मैंने, और अबुजी ने मिलके चाए भी, कि मुझे जब भी छुटी होती है, मैं शाम की चाए, अम्मी अबु के साथ मिलके बैट के पीती हूँ, और मेरी जाल रखें, इसके दिनों में अपने प्यारों का अपना अलाहाफिस,